Hello student, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Agripoo. आज के हम लोग इस वीडियो में fundamental of soil science unit 2 का पार्ट 5 कवर करने वाले हैं, जिसमें हम लोग ये पढ़ेंगे secondary clay minerals. Secondary clay, uh, clay minerals के बारे में पढ़ेंगे तो हम लोग ये पढ़ते हैं कि क्ले क्या होता है। पहले क्ले क्या होता है? क्ले एक बेसिकली कंपोनेंट है सॉइल का। सॉइल जो हम लोग देखते हैं, मिट्टी जो देखते हैं, नॉर्मली उसमें तीन चीज़ें मेजरली पाई जाती है, जिसमें कि आपका सैंड होता है, सिल्ट होता है और क्ले होता है। इसके बारे में मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ। सैंड जो होता है, जिनकी साइज क्या होती है, पॉइंट थ्री मिलीमीटर से ज़्यादा होती है। सैंड क्या है, एक आ, आ, मतलब आप कह सकते हैं कि इनको मेनली सैंड सिल्ट क्ले को on the basis of size divide किया गया है। अगर जो सैंड है उसका पार्टिकल डायमीटर की जो साइज है अगर पॉइंट थ्री मिलीमीटर से ज़्यादा होती है तो उसको सैंड कहते हैं। अगर वही चीज़ पॉइंट थ्री मिलीमीटर मतलब पॉइंट टू, ठीक है, आप कह सकते हैं पॉइंट टू से पॉइंट जीरो जीरो टू जो होता है उसे हम कहते हैं क्ले। ठीक है, टू मिलीमीटर से ज़्यादा जब होगा या थ्री मिलीमीटर से ज़्यादा होगा तो आप बोलेंगे सैंड। ठीक है, पॉइंट टू से पॉइंट जीरो टू के बीच में अगर साइज रेंज कर रहा है तो उसे टू मिलीमीटर तक, तो उसे हम सिल्ट बोलते हैं। और पॉइंट जीरो जीरो टू मिलीमीटर से कम के अगर कोई पार्टिकल है तो उसे हम क्ले कहेंगे। इसी में एक नया चीज़ आता है क्ले, कोलाइडल क्ले, जिसमें होता है पॉइंट जीरो जीरो वन मिलीमीटर से कम। अगर किसी सॉइल पार्टिकल्स की साइज, अगर उसकी डायमीटर पॉइंट जीरो जीरो वन मिलीमीटर से कम है तो उसे कोलाइडल क्ले कहेंगे। तो वही चीज़ था। तो secondary clay minerals के बारे में पढ़ना है। तो clay minerals क्या होता है? Clay minerals जो सॉइल्स में होते हैं वो नॉर्मली फॉर्म होते हैं प्राइमरी मिनरल्स के वेदरिंग प्रोसेस के द्वारा। ठीक है, तो अगर प्राइमरी जो मिनरल्स हैं, जैसे कि हम लोग पढ़े थे ऑर्थोक्लेज, इसके लास्ट लेक्चर में हम आपको बताए थे ऑर्थोक्लेज है, ओलिविन है, ठीक है, पायरोक्सिन है, एम्फीवोल्स है, फाइलोसिलिकेट है, बायोटाइट है, मस्कोवाइट है, ठीक है, कुछ नॉन फेरो मैग्नीशियम सिलिकेट भी बताए थे, फ्लेस्पार है, ठीक है, एल्बाइट है, ऑर्थोक्लेज है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया था। तो इन्हीं के फर्दर वेदरिंग प्रोसेस के थ्रू बनते हैं secondary clay minerals. ठीक है, the clay minerals की जो साइज होती है, अभी मैंने आपको बताया पॉइंट जीरो जीरो टू मिलीमीटर से कम की साइज होती है। ठीक है, and they are considered to be the most reactive part of the soil, important soil properties like nutrient and water holding capacities and control by clay minerals. बात सही है कि देखिए क्ले क्या है, सॉइल का हार्ट भी इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सॉइल का heart, heart of the soil. क्या बोलते हैं? Heart of the soil, H E A R T, heart of the soil, heart of the, ठीक है, उसके बाद यहाँ लिख देते हैं हम लोग सॉइल, क्या बोलेंगे, सॉइल, ठीक है, हार्ट ऑफ द सॉइल, ठीक। तो हार्ट ऑफ द सॉइल का मतलब क्या है कि जैसे हमारे बॉडी में आ, कोई भी बॉडी में बिना हार्ट के इंसान मर जाता है, अगर हार्ट की फंक्शनिंग रुक जाती है तो जैसे ही हार्ट की फंक्शनिंग रुकी तो इंसान को डेथ घोषित कर दिया जाता है। ठीक उसी प्रकार अगर सॉइल में अगर सॉइल में क्ले ना रहे तो सॉइल किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि क्ले पे ही सारे जो सॉइल में रिएक्ट रिएक्शन होते हैं, केमिकल रिएक्शन होते हैं, वो क्ले के हेल्प से ही होते हैं। और क्ले के हेल्प से सॉइल की बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज़ और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ डिपेंड करती है, जैसे कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, ठीक है, बफरिंग कैपेसिटी, सॉइल में जो रिएक्शन होते हैं वो सारे क्ले के द्वारा ही हो पाते हैं, ठीक है। These minerals are layered in silicate consisting of silica tetrahedron, aluminium octahedron. तो इसमें होता क्या है कि जो क्ले होते हैं उसमें अगर उनका स्ट्रक्चर देखा जाए, अगर हम माइक्रोस्कोपिक व्यू लेते हैं तो वो क्या होते हैं कि लेयर में अरेंज होते हैं, और इसमें दो मेनली लेयर होते हैं, एक सिलिका टेट्राहेड्रॉन का और एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन। तो टेट्राहेड्रॉन मतलब फोर साइडेड ऐसे होंगे, टेट्रा साइड चार साइड इसके बने होंगे, और ऑक्टाहेड्रॉन टोटल एट साइड के बने होंगे एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन। तो देखते हैं इसका, तो आगे चलते हैं। इसमें नॉर्मली क्या है आपका वन इज टू वन, ठीक है, one is to one clay minerals होगा। अगला होगा two is to one non expanding type, उसके बाद है two is to one expanding type, और एक है two is to two clay minerals. तो ये टोटल चार प्रकार के होते हैं, इनको आपके पास अभी नाम याद रख लेना है फिलहाल। जब हम आपको एक नेक्स्ट लेक्चर पढ़ाएंगे उसमें सॉइल कोलाइड्स के बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे, वो शायद इसी सेमेस्टर में होगा या तो नेक्स्ट सेमेस्टर जो भी soil science का हम लोग अभी कोर्स पढ़ेंगे। अभी हम लोग के पास बहुत सारे सेमेस्टर हैं, two three four five six seven eight, तो कहीं ना कहीं उसको डिटेल में हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। तो फिलहाल अभी बस हम लोग नाम जानेंगे और उनके बारे में कुछ लेंगे कि कैसे ये बने होते हैं, क्या नेचर होता है, ये सारी चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। तो वन इज टू वन में क्या होता है, वन देखिए वन इज टू वन का मतलब क्या है, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें, ठीक है, तो देखिए वन इज टू वन का मतलब क्या है, वन सिलिका टेट्राहेड्रॉन होगा और वन एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन होगा, वन एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन होगा, मतलब एक सिलिका की परत होगी और एक एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन की परत होगी, इसीलिए इसको one is to one clay minerals कहते हैं। और इसमें आता है kaolinite, क्या नाम है उस clay minerals का, kaolinite, ठीक है। टू इज टू वन में होगा, ये नॉन एक्सपेंडिंग टाइप के होते हैं। नॉन एक्सपेंडिंग टाइप इसलिए होते हैं क्योंकि उसमें मैग्नीशियम आके उस जगह को होल्ड कर देता है, बाइंड अप कर देता है, ठीक है। इसको डिटेल में हम लोग बाद में पढ़ेंगे। तो ब्लैक माइका है जिसमें आता है बायोटाइट, वाइट माइका है मस्कोवाइट और वेदर्ड माइका है जिसे हम illite कहते हैं। तो बायोटाइट, मस्कोवाइट और illite, B C B M I, B M I जिसे हम लोग बॉडी मास इंडेक्स भी कहते हैं। तो इस तरह आप इसको शॉर्ट फॉर्म बना के याद कर सकते हैं। इन फ्यूचर आपके कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे तो आपको याद रहेगा कि two is to one non expanding type clay में बी एम आई आता है, मतलब बायोटाइट, मस्कोवाइट एंड illite आते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए यहाँ डब्लू ऐसे लिखा है, अगर जस्ट इसका उल्टा कर दे तो एम बन जाएगा। तो वाइट माइका को हम मस्कोवाइट भी बोलते हैं। इस तरह भी आप याद कर सकते हैं। Two is to one expanding clay minerals, किसकी बात करेंगे? एक्सपेंडिंग clay minerals की बात करेंगे। Two is to one, two is to one का मतलब क्या होगा? दो सिलिका टेट्राहेड्रॉन की परत होगी और एक ऑक्टाहेड्रॉन की परत होगी, एल्युमिनियम ऑक्टाहेड्रॉन की परत होगी, जिसके एग्जाम्पल है पार्शियली एक्सपेंडिंग होंगे, ये ज़्यादा टू इज टू वन थोड़ा से कम, मतलब थोड़े से एक्सपेंड होते हैं। इसमें वर्मिकुलाइट होता है जो कि ब्लैक सॉइल में ज़्यादातर पाया जाता है, और फुली एक्सपेंडिंग होते हैं montmorillonite. तो montmorillonite जो होता है फुल्ली एक्सपेंडेबल होते हैं और ऐसा होता है, ठीक है। तो montmorillonite भी एक clay minerals है जो कि फुल्ली एक्सपेंड है, बहुत अच्छा मिनरल्स माना जाता है। Two is to two clay minerals में आते हैं क्लोराइट, क्या आते हैं? क्लोराइट, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग और थोड़ा सा समझाने की कोशिश करते हैं आपको क्ले क्या होता है। नॉर्मली आप लोग देखे होंगे, आप तालाब वलाब में जाते हैं जो तालाब में जब पानी थोड़ा सा सूख जाता है वहाँ के आप सॉइल में देखते हैं दरारें होते हैं, क्रैक्स पड़ जाते हैं नीचे भूमि पे आप देखेंगे, और गड्ढे हो जाते हैं इतने इतने, पूरा क्लियर इतना बड़ा बड़ा क्रैम्प आपको देखने को मिलता है, क्रैक देखने को मिलता है। वो जो क्रैक देखने को मिलता है ड्यू टू द, अगर देखा जाए ये मान लीजिए सॉइल है तो आपको ऐसे ऐसे क्रैक्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों हो पाता है और गड्ढा क्यों हो जाता है, फूल क्यों जाता है? Due to the presence of clay, clay मतलब वहाँ ज़्यादा क्ले पाई जा रही है, ठीक है। तो अलग-अलग सॉइल में अलग-अलग क्ले मिल, मिलता है। तो वो जो क्ले है, जो थोड़ा सा काली कलर की मिट्टी होती है, थोड़ी सी फूली फूली मिट्टी होती है, वो क्यों फूल जा रही है? क्यों? Due to the presence of expanding clay minerals. इसका मतलब उस सॉइल में वर्मिकुलाइट या montmorillonite क्ले ज़्यादा पाया जा रहा है, ठीक है। समझ में आई बात? इस वजह से वो फूल जाता है और सिकुड़ मतलब फैल जाता है और वहाँ क्रैक्स देखने को आप मिलते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। Now moving to the next page, non silicate minerals. Non silicate minerals का मतलब क्या होता है? वैसे मिनरल्स जिसमें सिलिका नहीं पाया जाएगा, मतलब सिलिकॉन नहीं दिखेगा, ठीक है। तो इसमें आता है हेमाटाइट, हेमाटाइट का मतलब iron oxide F E two O three, ठीक है। लिमोनाइट, लिमोनाइट का मतलब F E O three dot three H two O, limonite ये भी एक प्रकार का आयरन ऑक्साइड का ही मतलब टाइप्स है। Goethite F E O O H H two O है, और है गिब्साइट एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, तो A L two O H two O, तो गिब्साइट है जो कि नॉन सिलिकेट मिनरल्स है। आगे चलते हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मिनरल्स के बारे में बात कर लेंगे। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में आपके आते हैं क्ले कलर। जैसे कि फिजिकल का मतलब क्या है, जो चीज़ हमको क्लियरली दिख रही है। तो अगर आप मिनरल्स लेते हैं तो उनके कुछ कलर देखने को मिलते हैं। जैसे कि हेमाटाइट जो है एक प्रकार का मिनरल्स है जिससे कि हम आयरन एक्सट्रैक्ट करते हैं, वो नॉर्मली क्या होता है, रेड कलर का होता है। तो इस तरह अलग-अलग मिनरल्स हैं, ठीक है, जि, जिसमें अलग-अलग उसके कलर कंपोनेंट हैं। स्ट्रीक, स्ट्रीक का मतलब क्या होता है कि when when the minerals are in a power powdered form and then they have shown a different colour is known as streak. तो मिनरल्स को जब आप पाउडर फॉर्म में बना के आप उससे एक लाइन बनाते हो या पाउडर फॉर्म में जब उसको ले लेते हो तो उनका उसका कलर और जो मिनरल्स का कलर होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, तो उसी को हम स्ट्रीक कहते हैं। इसको हम फिगर के थ्रू अभी आपको दिखाते हैं, वो नेक्स्ट स्लाइड पे है, ठीक है। देखिए यहाँ स्ट्रीक का लिया गया है एग्जाम्पल, इसको समझने की कोशिश करिए। लिखा है ना, a colour of a minerals in its powder form. तो वो मिनरल्स का कलर जो कि पाउडर फॉर्म में क्या अवेलेबल है। जैसे देखिए यहाँ दो मिनरल्स लिए गए हैं, ये थोड़ा सा ग्रेस कलर का दिख रहा है, उसका देखिए जब पाउडर बना के कलर लिया गया तो ये थोड़ा सा हल्का सा आप कह सकते हैं ब्राउनिश कलर आ रहा है, और ये जो ब्राउनिश या रेड कलर का है उसका डार्क कलर आ रहा है, तो यही उसकी स्ट्रीक है। समझना है। तो स्ट्रीक की हेल्प से भी हम मिनरल्स की आप कह सकते हैं क्लासिफिकेशन करते हैं कि ये इस टाइप का पाया जाता है, लेकिन इसका जो पाउडर फॉर्म लेके हम जब कलर ऑब्टेन करने की कोशिश करते हैं तो कोई और कलर देखने को मिलता है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया, देख लीजिए। ठीक, आगे चलते हैं हम लोग। अगला है फ्रैक्चर एंड क्लीवेज। तो देखिए जो clay minerals होते हैं या नॉर्मली कोई भी मिनरल्स होते हैं उसमें फ्रैक्चर और क्लीवेज की प्रॉपर्टी देखने को मिलती है। Due to the expansion and relaxation क्या होते हैं, उसमें फ्रैक्चर पड़ जाते हैं, क्लीवेज हो जाते हैं, तो ये प्रॉपर्टीज़ होती है। हार्डनेस, जो मिनरल्स होते हैं वो हार्ड भी होते हैं, बहुत सारे मिनरल्स ऐसे होते हैं जो हार्ड इन नेचर होते हैं, उनको आसानी से ब्रेक नहीं किया जा सकता है, तो ऐसे भी मिनरल्स होते हैं। लस्टर, लस्ट्रस होते हैं मिनरल्स, उनमें एक अलग प्रकार का चमक होता है, सनशाइन होता है, वो हमेशा चलक चमकते रहते हैं, तो वो एक प्रॉपर्टी है। क्लिस्टर फॉर्म, मिनरल्स जो होते हैं वो क्लिस्टर फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है, उनको ऑब्टेन किया जाता है कुछ मिनरल्स को क्लिस्टर फॉर्म में। टेस्ट, मिनरल्स के जो टेस्ट होते हैं नॉर्मली ये देखा जाता है जो minerals water soluble in nature होते हैं। अगर जैसे हम सॉल्टी की बात किया जाए तो वो क्या होते हैं मिनरल्स, उसमें होता है। इसमें जो एक प्रकार का एक मिनरल्स है जो कि पॉइजनियस इन नेचर होता है, उसका नाम है कैल्थिकेट, कैल, कैल्सीथिकेट मिनरल्स, ठीक है। तो वो पॉइजनियस इन नेचर है और ज़्यादातर जो लिक्विड मिनरल्स होते हैं उनमें ये चीज़ देखने को मिलता है। अस-, अगला है स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी का मतलब ये होता है कि कोई पर्टिकुलर मिनरल्स वो पानी के वॉल्यूम के वेट के कितना टाइम्स ज़्यादा है। अगर हम एग्जांपल लेते हैं एक मिनरल्स का, मान लेते हैं उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 5.2 है ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो इसका मतलब ये है कि अगर एक ग्राम आप लेते हैं वो पर्टिकुलर मिनरल्स तो पानी का हमको 5.2 ग्राम लेना पड़ेगा, तब जाके वो बैलेंस होगा, ठीक है। मैग्नी-, मैग्नेटिज्म, कुछ मिनरल्स के अंदर मैग्नेटिज्म भी, मैग्नेटाइट जिसे हम बोलते हैं, उनके अंदर मैग्नेटिज्म प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जिसके कारण जो मैग्नेटिक सब्सटेंसेस हैं उसको वो अपने तरफ क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, जिसे हम चुंबक बोलते हैं। चुंबक को अगर लोहे के पास लेके जाइए या चुंबक के पास कोई लोहे का प्रा-, कोई भी छोटा सा ऑब्जेक्ट या बड़ा ऑब्जेक्ट लेकर आते हैं तो वो क्या करता है, उसको अपने तरफ अट्रैक्ट करता है। तो वही मैग्नेटिज्म प्रॉपर्टी है। अगला है, अ, अगली जो प्रॉपर्टी है वो है इफरवेसेंस, जिसे हम फिज की प्रॉपर्टी कहते हैं। तो इफरसेंस का मतलब ये होता है कि, अ, when a small drop of an acid is placed on most carbonated drink, तो मतलब एक प्रकार का आप कहते हैं कि जैसे आप, अ, कोई कोक वोक का बॉटल है उसको जब आप हिला के खोलते हैं तो उसमें से गैस निकलता है, एक प्रकार का झाग निकलता है जिसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस ह्यूज मात्रा में निकलती है। तो ये जो आपका गैस निकल रहा है, एक्सपेल आउट हो रहा है, रिलीज आउट हो रहा है, ये एक, अ, आप बोल सकते हैं इफरवेसेंस का एग्जाम्पल है, फिज का एग्जाम्पल है, ठीक है। अगला जो है, हाँ, बायर फ्रिजेंस। बायर फ्रिजेंस का मतलब क्या होता है, कुछ मिनरल्स जो होते हैं उनके अंदर रिफ्लेक्टिव इंडेक्स, अ, की प्रॉपर्टी पाई जाती है। रिफ्लेक्टिव इंडेक्स का मतलब ये होता है कि अगर आप उस पर लाइट रेज फॉल करते हैं तो उस लाइट रेज को वो क्या करता है, डिफ्लेक्ट कर देता है और कुछ एंगल टेंड होके वो, उम, क्या होता है, लाइट रेज वहाँ से पास होती है। तो ये प्रॉपर्टी भी आपको देखने को मिलता है बायर फ्रिजेंस में, ठीक है। हम आपको दिखा देते हैं, देखिए यहाँ लिखा है बायरफ्रिंजेंस, अ, अ, जैसे कि देखिए यहाँ है birefringence is the optical property of a material having a refractive index that depends on the polarization and propagation direction of light. The this, uh, optically anisotropic material are said to be birefringent और, आ, आप कह सकते हैं बायर फ्रैकेटिव। देखिए बायर फ्रैकेटिव इसमें क्या हो रहा है, लाइट रेज पास हो रहा है तो वो लाइट, आ, जो रेज है थोड़ा सा डिफ्लेक्ट होके वहाँ से पास हो रहा है, ठीक है। तो ये भी एक, आ, एग्जाम्पल था। और लास्ट वन जो आपकी प्रॉपर्टीज़ है वो है फ्लोरिसेंस। फ्लोरिसेंस का मतलब होता है चमक। क्या होता है कि कुछ मिनरल्स के अंदर चमक वाली प्रॉपर्टीज़ होती है जो अंधेरे में भी बहुत अच्छी तरीके से चमकते हैं या सूरज के रोशनी के बिना भी वो एक ग्लो करते हैं। ऐसा इस वजह से हो पाता है कि उनके अंदर एक प्रकार के, अ, जो प्रोटॉन होते हैं वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होते हैं और वो एनर्जी इमिट करते हैं, ठीक है। तो जैसे देखा जाए यहाँ एक बार लिखा है is the property of minerals to emit visible light. एक प्रकार का विजिबल लाइट जो है उसको इमिट करना, उसको प्रकाशित करना, और ये स्टिमुलेट होते हैं by the help of UV rays. Ultraviolet, अ, जो लाइट होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, अ, रेडिएशन, उनकी वेवलेंथ लगभग 10 से 400 के बीच में, नैनोमीटर के बीच में होती है और उसे हम ब्लैक, ब्लैक लाइट के नाम से भी जानते हैं। देखिए यहाँ कुछ आपको दिया गया है मिनरल्स के एग्जाम्पल जिनके अंदर फ्लोरिसेंस प्रॉपर्टी पाई जाती है, जैसे कि क्वार्ट्ज, कैल्साइट, अ, रोडोनाइट, ठीक है, कैल्साइट, विमिलाइट, फ्रैंकलाइट, ठीक है, कैल्साइट इन लाइमस्टोन, ठीक है, गोल्ड और फ्लोराइट, क्लिस्टाइन, तो ये सब कुछ मिनरल्स हैं। कैल्साइट ये मैग्नेट है जिनमें जब इनके ऊपर यूवी रेज पास करते हैं तो ये अलग अलग से ग्लो करते हैं, चमकते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं एडिशनल रीडिंग के तरफ। तो denotes the natural colour of the minerals. तो denotes the natural colour of the minerals का मतलब क्या होता है, मिनरल्स के अपने खुद खुद के कलर होते हैं। The most obvious but the least reliable, calcite has more colour, calcite का ज़्यादा कलर होता है। Sulphur and pyrite has same colour, तो सल्फर एंड पायराइट जो है मिनरल्स उनके सेम कलर देखने को मिलते हैं। तो I hope this is the last page, yes. और आपका आज का जो क्लास है वो यहाँ ख़त्म होता है।
अगर आप Agripoo यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आपको, आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो हम लोग डालते रहते हैं, आप लोग का कोर्स पीछे ना चले। और अब हम लोग क्या करेंगे, मिड टर्म का पेपर लगाएंगे, मिड टर्म का एग्ज़ाम भी पास आ रहा है, इस वजह से टाइम पे कोर्स कंप्लीट हो चुकी है। जो भी आपकी क्वेरीज है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप Agripoo के टेलीग्राम चैनल पे भी आप वहाँ डिस्कशन ग्रुप है वहाँ भी आप पूछ सकते हैं। आपकी जो क्वेरीज है उसको जल्द से जल्द सॉल्व की जाएगी। आप चैनल को लास्ट तक ज़रूर देखा करिए। चैनल पसंद आए तो उसको ल-, मतलब वीडियोस पसंद आए तो उसको आप लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और इस समय जो यूट्यूब का इम्प्रेशन रेट है, उसके जो फीड है वो बहुत ख़राब चल रही है, और जिसके वजह से वो वीडियो मुझे कभी कोई लगता है कि मुझे नहीं बनाना चाहिए, लेकिन मेरे अंदर आप लोग को पढ़ाने का एक जुनून है, इस वजह से मैं ये काम करता हूँ। तो आप भी मेरे साथ क्या करिए, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिसके कारण मेरे चैनल पर रीच आए और मेरा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, और जिससे कि मैं इस काम को और बेटर वे से कर सकूँ। ठीक है, तो तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye students.